क्राइम अलर्ट जरुम के खिलाफ आवाद मेरे विश्वास कीजिब मैंने से नहीं हुलाया है मुम्मी जी प्लीज प्लीज मेरे बेटे का नास करके आस करेगा तू ओए अंटी क्यो हीरोईन बन रही हो सबकुछ पता ही है तो तमाशा करने की क्या सवाती है नवीन उनने मेरे बेटे की जिन्दी का तमाशा बनाया है अब तू देख मैं तुम्हारा तमाशा कैसे बनाती हूं नए ने ममी जी ममी जी में पास कनिये आँ आँ आउटी नवीन नवीन नमीन, शॉड़ वमंची को नमीन! शॉड़ वापन सब्समFlow अई मझेवारे के सबमों ऑद शॉड़ो जॉड़ो पछस , पटाऊ भाकण थे ? शॉड़ो, चौड़ो उसके भाया मान बान ना भाया भाई, बा हाइ sausage या तुसक्थ डूरूर। भाई!! चवर इसको.. अर तुसका.. झाझन चवरू,, जगरू.. जगर दे यह बहुत च्रबी है.. होड़ बहुत चर्बी दो, मारब कि थे मनेा फिली.. जय क्या इसमिया, वह घ्लुक्या है.. अगे बनाना प्रतार मार दो गई रोग चल चल मुझे तुझे तो मैं घर पर बताता हूं यह तो क्या कर रहा है हां बत्तमीज हो गया है जवान बेहन पर कोई सतरा हाथ उठाता है अरकती यह सी किये इसने पुछो अपनी जवान बेटी से क्या हुआ पाओ जी वो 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 क्या कर रही है साफ साफ बताना उस नवीन के साथ आज भी तेरा घूमना फिरना चालू है हां बाबुजी धोका दिया इसने हमें अरे जूटा वादा किया इसने हमसे कि उसके साथ सारे रिष्टे तोड़ ले गिये देख जिया बेटा मैं तुझे पहले भी समझा चुकी हूँ और अभी भी समझा रही हूँ कि उस नवीन से तेरे शादी नहीं हो सकती है वो अलग जातका है और हम नहीं चाहते कि समाज में कल को हमारी पगड़ी उच्छा ली जाए पर बाबुजी आज कर जात बिरादरी को देखता कौन है और एक जात बिरादरी के चकर में मैं इतने अच्छ लड़के से मिलना छोड़ दू अच्छा लड़का कोन अच्छा लड़का वो नवीन अरे एक नंबर का अवारा और लड़की बाजव हो अई भाई आप तो रह नहीं दो जूट बोलते रहते हैं ये और मैंने आपको कितनी बार बोला है नवीन के बारे में न उल्टा सिधा मत बोला करो अरे अच्छा अब लोगों ने अरे देखा आप लोगों ने अरे कैसी जबान चल रही है इसकी आ तो चलेगी ना भें दो आपी की यूँँँँआ जी या बेटा अमारे बारे में भी तो सोच ठीक है ठीक है आप लोग चाते मैं नवीन से शादी ना करूँ नहीं करती उस से शादी एक अज के बाद इस घर से एक कदम बार नहीं निकालेगी तु अच्छा सा लड़का देखके शादी करो इसकी वरना मुझस से बुरा कोई नहीं होगा मैं जबान चलने लगी है तेरी अरे भाव जी मा अरे भाव जी मा अरे भाया सुनना तो जी आगे बारे में सोच और कोई अरे फैसला ले ले कोई अच्छा लड़का दे कि उसकी शादी करवा दे वही करना पड़ेगा यार मैं क्या सूच रहा था एक लड़का है मेरी नजर में जो तेरी बहन को बहुत खुश रखेगा कोन है कि यल बात करते हैं यार वो अरे बोलना वो क्या बाद में बताता अरे तिमाग मत खराब कर अभी बोलना मैं क्या बोला तुने मैंने बोला मैं करूंगा तेरी बहन से शादी क्या बोला तुने तेरी हिम्मत कैसे होई मेरी बहन के बारे में ऐसा सोचने की दोस्ती के सारे उसूल भूल गया मेरी बहन तेरी बहन तेरी बहन मेरी बहन अरे इत इतनी घटिया सोच कैसे रख सकता है तू, तेरे जैसे इंसान पे, अभी के अभी जाए यहां से, चला जा मेरी आखों के समने से, शकल मत दिखाना अपनी, समझा, निकल, मा, माओ जी, अरे कोई दर्वाजा खोलो, मा, माओ जी, अरे आप हमको ऐसे बन नहीं करके रख सकते, मा, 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 बाओ जी, मैंना, इस पंके से लटक के, अपनी अपनी जान दे दूगे, अगर आप लोग अने मेरी बात नी माली तो, अप बता रही हूँ मैं, आप मुझे अजे बंदर के ने रख सकता है कमरे में, नहीं, और नहीं मुझे आप मुझे नवीन से मिलने से रोख सकत इस बुद्धी खराब हो गई है इसकी देख, मा, बाब जी भाइया को बोलो मैं अभी संग से लटकूँगी बहावी, तो, भाइया को बताओ बहुत अबी बोलो ना, मा अब लोग चलो बार, अरे ऐसी ही बख रही है ये, कुछ नहीं करने वाली है, चलो बार अब आब जी, मैं सच में लटक जाओंगी, ये भाईया, मैं सच में अपनी जान देखे रहूंगी देखना, ये भाईया, ये दर्माजा, खौल, खौल अलो, क्या है, यार, तुझे पता है, ये लोगों ने मुझे कबरे में बंद करके रख दिया है, अब हम कैसे मिलेंगे नवीन, यार तरह भाई नो, चल्लाद है, चल्लाद, बहुत मारा है, यार, मुझे, ओ, उच्छ घर उसका, अच्छा सुनना, मुचे मिलने आना, मैं नही कैसे भी करकर आना, मुझे मिलना है अभी के भी, यार, यार, लोगों ने मुझे कमरे में बंद करके रखा, मैं कैसे आओंगे तुझे मिलने, अरे, कुछ भी कर, यार, कुई भी एमोशनल ड्रामा कर, अरे, अब भी मैंने सुईसाइड का नाटक किया था, उसमें भी भाई अरे, यार, मैं नहीं आ सकती, नवीन, मैं इंतजार कर रहा हूँ, अभी के भी या, अलो, नवीन, ये भी न, दिनेश, वो आगे मेरे, यार, ये, क्या हो गया, वोट मार रहा है, आवर, इसने, लगता है, यहीं से निकलना पड़ेगा, यार, तिरे साथ बहुत बुरा हुआ, यार, नवीन, नवीन, मुझे माफ कर दो, मेरी वज़े से भाईया ने तुम्हें बहुत मारा ना, अरे, कोई ना, वो आज चेकी गया, जिसने अपने मा शुगा के भाईय से मारना कही हो, और वैसे भी, जी का भाईया ऐसे ही करेगा जब वो अपनी बहन को ऐसी आलत पर देखेगा तुम कितने अच्छे हो, कितने समझदार हो, पता नहीं भाईया ये बात का हम समझेंगे, कभी नहीं, हमारे भाईया मुझे कभी नहीं अपनाएंगे, अब आगे क्या करना है, वो हमें सोचना होगा, सोचना क्या है यार, ज जिया, क्या, बाग चलते हैं, फिर वही बात, मैं तुम से कितनी मार काये, मैं नहीं बाग सकती हो, मुझे तुम और मेरे घरवाले दोनों चाहिए, जिया, देखो, ये तो होता हुआ दिखनी रहे, क्योंकि एक तो तुम्हारे भाईया इतने खतरना के उनके चरचहर गली म तुम्हारे घरवालों के पास कोई चाहरा नहीं बचेगा मुझे से शादी कराने के लावा, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, नवीन, सही कह रही है, एसा लड़का कहा मिलेगा जो तरी इस बेकार की बात को मालने, औरे है न लड़का मेरी नजर में, कौन, दिनेश, क्या, हम सच में बागल हो गयो। तुम्हारे भाई को भी नहीं पता चलेगा और यह बात हम तीनों के बीच में रहेगी यार शादी कोई मजाग थोड़ी है और क्या नवीन देखो अगर तुम दोनों मेरा साथ नहीं दोगे ना तो जीया तुम दोनों कभी एक नहीं हो सकते और दिनेश तु तु तो अपना भाई है ना यार तेरे जैसा सीधा साधा अच्छा लड़का कहा मिलेगा पूरे महले में तेरा ट्रैक रकॉर्ड भी अच्छा है इसका भाई कभी तेरे लिए ना नहीं करेगा और इसके भाई को भी नहीं पता चलेगा यह बात हम तीनों के बीच में रहेगी एक दिनेश मैं सर्फ तुछ पर बरोसा कर सकता हूं यार मैं मम्मी को क्या बोलूंगा अरे मम्मी मम्मी को बोलते ना कि तुझे यह पसंद है और तु तो है इतना अच्छा कि कोई भी तुझे अपनी लड़की दे देगा और मम्मी को पटाना तो तेरे दुझे अायात का खिल में ये जानता हूं ये तुमी समझों ना यार आसे से बहन जी मैंने मुहले के एक सादी में जीया को देखा थाए जीया मुझे पसंद आ गई मैंने दिनेश से पूछा दिनेश ने कहा माँ आपकी जैसी मर जी अरे बहन जी ये तो आपके बेटे का सीधापन है हमें दिनेश बहुत पसंद है ऐसे लड़के से हमारी बेटी की शादी हो जाए हमको भला जीवन में और क्या चाहिए जी ये बेटा आओ मेरे पास बेटो तो भाई सहाब रिष्टा पका समझो जी अरे पूजा सुरूती को देखो पूजा की थाली लेने गई थी कि शुती चल आंटी तुझे बुला रही है हां तो ठीक तो है ना हां तेक मैं जानती हूं तो दिनेश से कितना प्यार करती है और जिया के जगे तुझे उना जिए था मेरे चाने से क्या होता है वो तो जिया को चाता है ना तो बात यहीं खतम अब चल आंटी बुला रही है चले चल आओ रुको रुको भाई हमारे बिना ग्रह प्रवेश कैसे हो सकता है अब करो ग्रह प्रवेश अब बाता है जी आओ चलो मैं तुम्हें तुम्हारा रूम दिखाती हूँ आओ आओ दोस्त बने फिरता है अंटी जी अंटी जी हमारे दोस्त का एक्सिडेंट हो गया था और बस उसी सब चक्करों में फसे रहे गए अब शादी हो गई है तो आना जाना लगाई रहेगा आओ अरी यार राइटने के लिए भी जगा नहीं है पुरा बेट गंदा करके रखा हुआ है तुमको फूल पसंद नहीं है क्या? मुझे कुछ भी नहीं पसंद जब तक दिनेश नहीं आ जाता है तब तक मैं तुम्हें कमपनी दे देदेगा कोई ज़रूरत मैं देखो क्या नाम है तुम्हारा? शुरती शुरती मुझे मेरी ही कमपनी पसंद है तो प्लीज और क्या मैं कुछ देर के लिए के लिए रह सकती हूँ? ओकी और सुनो वो जातो है दर्वासा बंद करते ना आंटी ची मैं घर जा रही हूँ अच्छा बेटा दिनेश तु भी जा अराम कर ले जी मा सही है बेटा बीवी आई तो दोस्तों को भूल गया अभी तो गया नहीं अब उसकी बीवी आ गई है उसके पीचे चोड़ दे बस अंटी जी जा रहा था अच्छा सुन तुझ पर भरोसा करकर इतना बड़ा रिस्क लिया है द्यान रख्यों अपनी बावी का समझा बरोसा तोड़ियो मत अब जा अब ईख्यों अच्छा आप बैठिये ना? बैब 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 रहे ना? नवीन का फोन है अलो हा नवीन, पोलो और बहुरानी, कैसा लग रहा है शादी करने के बाद, हाँ? कुछ नहीं मैं अभी यही सोच रही थी, काश फिर नीश की जगा तूम होते वो तो है हलो इसने फोन आफ कर दिया इसा कैसे? कहीं वो दोनो? अरे नवीन, छोड़ो ना, क्यों बार बार फोन कर रहे हो और इस रात का मज़ा खराब कर रहे हो बाड में जाने दोसको, मैं हू ना तुम्हारे साथ तू मुझे समझाएगी कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं? हाँ, चिया को पाना मेरी जिद है और उसको मैं पाकर रहूंगा उसके भाई ने मुझे थपण मारा था ना अब उसको मैं असा तमाचा मारूंगा वो आमेशा याद रखेगा और मैं? मेरा क्या? मुझे छोड़ दोगे उससे पाने के बाद तू तो अपनी जान है जान तूझे कैसे छोड़ सकता हूँ? राजा मेरी जान प्यार, इश्क, महबबच जैसी पाक सा भावनाओं को हवस के तराजू में कभी नहीं तोलना चीए जिया का प्यार नवीन के लिए सिर्फ उसकी हवस और बद्ला लेने का माध्यम था जिसको शायद जिया समझ नहीं पाई नवीन की जिया को पालने की लालसा उसके दिमाग पर हवी हो गई थी जो जिया को कभी दिखी ही नहीं जिया की आँखों पर प्यार की ऐसी पट्टी बंदी थी कि उसे उसका परिवार उसका सबसे बड़ा दुश्मन लगने लगा था और अपने नापाख इरादों को पूरा करने के लिए उन्होंने दिनेश की सादगी का नाजायस फायदा उठाया एक मिनिट के लिए भी किसी ने ये नहीं सोचा कि वो शादी जैसे पवित्र बंदन का मजाग बना रहे तो क्या दिनेश के साथ जूटी शादी करके जिया नवीन को पाने की अपने नापाख इरादों में कामयाभ हो पाएगी क्या जिया को नवीन का अस्त्री चहरा और उसके बदिरादों के बारे में कभी पता लगेगा आए देखते इन तीनों की जिन्देगी आखिर यहां से अब क्या मोड देने वाली थी जिया इनेश बहु नहां के नीचे आजा तुमको आज कुछ मीठा बनाना है ची अरे आउंटी जी बहु को आयो एक दिन ने और आपके तो बारा बजे हुए अरे नवीन यह मजाक वाली बात नहीं है बेटा टेंशन बाली बात है इसे क्या बात है आउंटी जी क्या हुआ वो मुझे यह बता जी यह लड़की कैसी है अरे आउंटी जी एक्तम हीरा है हीरा क्यों क्या बात है देखो आउंटी आप मुझे टेंशन दे रहे हो बात क्या है आज सुभा जब मैं उसके रूम में गई तो मैंने देखा क्या देखा आण्टी जी? क्या देखा आपने? मैंने देखा वो दिनेश दिनेश क्या? नीचे जमीन पे सोया था शुकर है क्या? ना ना कुछ नहीं आप बताईए क्या बोल रही थी? देख तुई एक काम कर इस बारे में तु दिनेश से बात कर मैं इस तरह की बात करूँ तो अच्छी नहीं लगूँगी अरे आण्टी जी मैं हूँ ना? मैं बात करता हूं दिनेश से आईए अरे आण्टी अब ब्लकुल टेंशन मतलो मैं आगे हूँ ना सब ठीक कर दूँगा अरे बहुरानी और क्या बनाया है? खीर बनाई है तो खिलाओ फिर? हाँ ये लो अरे बाबा मुझे नहीं पहले अपनी सासु मा को खिलाओ उन्ने मिलेगा ममी जी अच्छा है सगुन देते हैं जब बहुराने कुछ मीठा बनाती है हाँ अभी लेके आई अब तो खाऊँगे? क्यों नहीं? हाँ ये लो ऐसे नहीं फिर कैसे? ने हाथों से खिलाओ अच्छा कैसी है? अच्छी है एक्दम तुमारी तरह अच्छी अच्छी बनाई ये लो बेटा सगुन और जा के देखो दीनेश क्या कर रहा है और मेरी नई नवेली दुलहान खुले खुले बाल हाँ सेक्सी साड़ी मन तो करता है यहां से उठाक के ले जाओं तुम्हें अच्छा ए आजआ में दरगा था तुमारा फोन अफ था हाँ क्या हुआ ना मैं बहुत थक गई थी मुझे कब नीड आगई मुझे पता ही नहीं चला और हाँ वो पहन की बैटटरी ख़तम हो गई इसलिए मेरा फोन आफ हो गया था मुझे लगा कहीं तुम दिनेश के साथ तो नहीं मिल गई तुम पागल हो क्या दिनेश के साथ शादी मैंने दिनेश के साथ रहने के लिए नहीं बल्कि तुम्हारे साथ रहने के लिए कि बैस एक बार मौका मिल जाए फिर देखना, हम दोनों कभी अलग नहीं होंगे वो तो है यह क्या कर रहे हैं आप मामी जी? क्या हुआ आपको? कि अपने घटिया हो रहा थो तुम मैं अपने आशी के लिए मेरे बेटी की जिनकी पर बाद कर दी क्या कह रहे हैं आप मामी जी? चुप कर तूँ मैंने तेरी और नवीन की सारी बात ये सुन ली थी इतने घटिया लोग हो तुम दोनों मेरे सीजे साथे बच्चे को फसाया है तुम दोनों ने नहीं नहीं मामी जी जैसा आप सुचके मेरे खर से मैंटी जी तुमने मेरे बेटे के जिनकी परभाद की है खट सालर की है, मिलसी निकाल मेरे खार से आउंटी जी आउंटी, जब ठीक है ना? आपके तब़त थीक है ना? आप बेटा मैं ठीक हूँ नई, आप ठीक नहीं है मैंने आज तक आपको ऐसे नहीं देखा बोलिये ना आउंटी, आप इतने टेंशन में क्यों हो? मैं ठीक हूँ बेटा, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ, अभी तुम यहां से जाओ जी अज आने देदीने इसको, सब बताती हूँ मैं अची से कुछ नहीं है जैसा हम सोच रही है तो सुन मेरी बात क्या हूँ आमा, तू सुनेगा ना, तेरे पैरो तले जमिन खी सक जाएगी बेटा तेरी बीबी और तेरे दोस्त का चक्कर चल रहा है मा इसमें से जीया और नवीन की गलती नहीं है मतलब? मेरी भी गलती है मुझे पहले से पता था इस सब के बारे में और ये शादी मैंने अपने लिए नहीं किये इन दोनों के लिए किये ताकि ये दोनों मिल पाएं, एक हो पाएं तुमने इतना बड़ा बलिदान दिया इन दोनों के लिए और इतना ही नहीं तुमने अपने मा को भी धोखा दिया है बेटा दिनेश, दिनेश प्लीज ममी चे को समझाओ देखो, अगर उनने मेरी ममी बापा को बता दिया ना तो मैं नहीं बता क्या होगा जिया, जिया जिया, तुम रो मत मैं हूँ ना, मैं सब ठीक कर दूँगा जिया, तुम यहां फोन मत करो और नहीं यहां यहां पर आना क्यों, क्या हुआ? अरे ममी ची को सब कुछ पता चल गया है उन्होंने अम दोनों की बाते सुन ली है और अगर उन्होंने अमें साथ पे देख लिया और वो ममी पापा और भाईया को यहां बुला कर सब कुछ सहसच बता देंगी दबराओ, मत मैं कुछ करता हूँ नहीं, देखो भी तुम कुछ दिन चांत रो और यहां परफोर्मत करना दुबारा जिया, तुम टेंशन मत लो देखो, अगर मेरे भाईया को कुछ पता चल गया ना, वो मुझे जान से मारतेंगी अरे यार अब इस फोन पे क्यो गुसा उतार रहे हो चुपकर, जब देखो चकर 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 कान में दर्द हो गया है इधर तु है और दर वो जिया पुछ कोई ना अटा कोगी है, हाँ मुश्किल सो उसके करेब आने की खोशिश कर रहा हूँ ऐसे आसानी से मोका हाथ से जाने नहीं दूँगा अमजी कुछ नवीन तुम यहाँ सीने देख लिये तो मुसीबत हो जाएगी तुम जाओ यहाँ जाओ कोई नहीं देखेगा मुझे पता है गर में कोई नहीं है मैं तुझे लेने आया हूँ चलो अरे तुम कैसी इसे पागलो वाली बाते कर रहे हो मैं ऐसे चल सकती हैं तुम्हारे साथ सब गड़ अजाएगी कुछ गड़बंदा नहीं होगी जुच जल एक मेरे साथ अरे मैं नहीं चल सकती तुम्हारे साथ ऐसा क्या तुझे दिनेश से प्यार तो नी हो गया है मजी दोखा दे रहे है ना पागलो बाते मत करो यसमय ने तुम्हारे लिए ही तो किया है इतना मेरा रिस्क लिया अपनी घरवालों से दोखा किया है मैने और यहां तक कि दिनेश उसने तो अपनी जान दाओ पर लगा दी है तो मुझसे जादा तुझे उस तिनेश की पड़ी है चोड़ो मेरा हाथ मुझे दर्त हो रहा है नवीन मामी जी तो मुझसे जादा तुझे उस तिनेश की पड़ी है चोड़ो मेरा हाथ मुझे दर्द हो रहा है नवीन एह मामीची तेरी इतनी हिम्मत मेरे जाते ही तुमने इसको बुला लिया ये सरमे की हद पार कर दी तुमने ने ने मामीची मैंने नहीं बुलाया इससे चुप कर जूठी चोरी पकड़ी गई नादान बनती है उमारे पूरे खांदान को बताऊंगे मैं और इसको इसको तो पूलिस के हवाले करूंगे मैं ने मामीची मेरे विश्वास कीजिए मैंने से नहीं बुलाया है मामीची प्लीज मेरे बेटे का नास करके आस करेगा तू ओए अंटी एपी क्यो ही बन रही हो जब सब कुछ पता ही है तो तमाशा करने की क्या ज़र होता है नवीन उमने मेरे बेटे की जिन्दागी का तमाशा मनाया है अब तू देख में तुम्हारा तमाशा कैसे बनाती हूं ने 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 ममीची न हमीड न को आए है अंटी नवीन ! नवीन घोड़ो ममीमीजी को नवीन किpu Kids नावीन चोड़ो नवीन चोड़ो अश्ल हम ज्सक्री टो नवीन अब COP1 नवीन चोड़ो चोड़ो ममीजी को यह यह तो नवीन यह ंढ़ स smat ढूल दिना पेर फेसल गया मामी जी मामे जी मामी जी मामी जी मामी जी मामी जी माम आंटी क्या हो आंटीको ममी जी तिरेश.. पापजी..पापजी..पापजी..पापजी..पाप.. तिरेश.. क्या हुआ माको.. क्या हुआ माको.. ऊपर से पेर पेसल गया मामीजी का.. झाल! झाल! दिनेश, दिनेश सम्हालो अपने आपको, दिनेश, तो यहां क्या कर रहा है, वो भाईया जी, एक ही महले किया न, तो बस मिलने आ गया था, मिल लिया, जी भाईया जी, देख लिया, जी, चल निकल, और सुन, जी, आज के बाद दिखना मत, बास कर मेरी बेहन के आसपास, निकल, दिनेश, बास करो, जी आ बेटा, इनको कमरे में ले जा, जी, दिनेश, चलो उपर चलो, चलो, बैठो, तुम लेटो मैं पानी लेकर आदी, जी आ, मुझे पता है, आँटी का पैर फिसला नहीं था, कोई और बात है, मतलग, छट पे कपड़ा तो तुम सुखा रही थी, आँटी नहीं, और उस दिन आँटी, तुम पर गुस्सा भी हुई थी, वो क्यों गुस्सा हुई थी, ये मुझे नहीं पता, पर कुछ ना कुछ तो गडबड था, और इतना ही नहीं, आँटी के जाने के बाद, मैंने नवीन को घर में घुस्ते वे देखा, तुमने ये बात दिनेश को नहीं बताई, क्यों? वो, शुख, एक इंपोर्टन फोन है, क्या है? यूं बाबार फोन कर रहे हो, एक तो मैं वैसी परिशान हो, उपर से तुम? वह कैः? यह हुआ है? इतना सब कुछ करने के बात तुम मुझसे पूछ रहे कुई क्या हुआ है? तुम्हे पता भी है के तुम क्या करके गयो यहाँ पर? मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ उपर सिवा शुरूती उसने तुमें घर में आते हुए देख लिया था अभी-अभी मुझसे पूछ के गई है उसे मुझे पर शाक हो गया है अभी मुझे तो डर लग रहा है कि कही वो देनेश को सब कुछ ससचना बता दे तुम प्लीज फोन करनो ना बंद कर दो एक के बाद एक मुसीबत में डाल दिया है तुमने मुझे समझ में निया रहा है कि मैं क्या करूँ उन रखो बहन जी क्या हुआ अपके बच्ची को बच्चा अलीजी है क्या हुआ अपके बच्ची को आज कल की लड़किया कितले इंटेलिजेंट हो गई है बताओ एकदम दिमाग से तेज सबको डिटेक्टिव बनना है अरे चुपचाप से घर पर नहीं रहा जाता जब तक दूसरों के पच्चडों में नाकनी डालते तब तक चैन नहीं मिलता ना तुम्हें अब दिनेश के माँ कव मरी कैसे मरी क्यों मरी सब जानना है तुझे हाँ सब जानना है तो सुन मैंने मारा उसे फैक दियो उसे चट से जब तक जिया मेरे पास नहीं आ जाते तो यहीं पड़ी रह चुपचाप नवीन तुम यहां क्या कर रहे हो मरवाओगी क्या जाओ यहां से अरे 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 यह अरे अरे बहुत हुआ यह पत्थी-पत्नी का गेम अब ख़तम करो अशे तनेश जिया को तलाग दे दे तलाग ऐसे कैसे अर मेरे भाई इसे अच्छा मोका कहमे लेगा हमें बोल देना इसके गरवालों को इसकी वजह से मेरी मा मर गई मेरे लिए मनूस है नहीं रहना चाहता इसके साथ तू बोल देगा ना मेरे भाई जिया यह बोल देगा चलो हम चलते हैं जिया को भी तसलिय हो जाएगी हां फोल लगा ले तू ना अभी कॉल कर पॉन कर देनेश तू देख क्या रहा है इस पर तेरी नियत तो नहीं पिसल गई ना साले दोस्की गल्रफ्रेंट पे बुरी नाज़े डालता है अबरदार सच तो यह कि मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ समझे तुम अच्छा अब समझा नियत इसकी नहीं तेरी पिसल गई हां क्यों एक आदमी पूरा नहीं पढ़ता क्या कि तुझे इससे प्यार तो नहीं हो गया हां हो गया है मुझे इससे प्यार क्या कर लेगा तु पत्ती है वो मेरा बहुत प्यार करती है मैं उससे और मुझे तेरे साथ नहीं जाना सुन लिया तुने चल निकल यहां से सुदानी तुने, निकल याँ से दिखा दिन अपनी उकाद आज ही है, कल कोई और होगा तेरी जैसी लड़कियों को रोज रोज अलग-अलग आदमी चाहिए होते हैं नवीन साले, तेरी ये हमब नवीन पुझे पता नहीं चला क्या अभी तक जब मैं तेरे लिए अतना कुछ कर सकती हूँ इससे तो मैं सच्चा प्यार करती हूँ सोच, इसके लिए मैं क्या-क्या कर सकती हूँ समझा नहीं अभी तक तू निकल यहाँ से औरना ऐसा इल्जाम लगाँगी न तेरे उपर कि तो सोच भी नहीं सकेगा ज़ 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 ज़गाँगी नहीं मुझे नहीं जाना तुमारे साथ समझे तुम निकल यहाँ से सुदानी तुने निकल यहाँ से छोड़ूंगा नहीं उन दोनों को उजिया को तो उठा के लिया हूँगा और उस द्रेश को उसको तो मार डालूंगा अब उकाद पता चल गई न तुम्हें तुम्हारी देख लिया वो तुम्हें क्या समझती है कुट्टे जैसी हालत कर भी गली के कुट्टे की तरह बाहर निकाल मारा चुपकर मैं क्यों चुपकर हूँ उसके सामने तुम्हारा जोर नहीं चलता और मेरे सामने अपना जोर चला रहे हो मैं भोल रहे हूँ अब यह वी वाकत है मेरे साथ रह लो वरना दोबी के कुट्टे जैसी हालत हो जाएगी ना घर के रोगे चुपकर भोल रहा हूँ ना चुपकर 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 यह वो वो नवीन उसने ममेची का कतल किया था वो अजानक से छट पर आगिया मैंने उसे कहा भी जाने के लिए फिर पता नहीं ममी जी आगी और उसने तिनेश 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 यह तुमने क्या किया जिया मैं कितना भरोसा करता था था तुम पे उन्हें इतनी बड़ी बात मुझसे चुपाई उस नमीन को बचाने के चक्कर में तुमने मेरी माँ को माँ को धोका दिया दिनेश दिनेश मैं जानती हूँ मुझसे बहुत बड़ी गलती होई है मुझे तुम्हें मुझे तुमसे यह बात नहीं चुपाई चाहिए थी प्रेश मुझे माफ कर दो नवीन को उसके किया कि सजा मिलेगी हम पुलीस को सब कुछ बता देंगे प्रेश माजी को नवीन ने मारा था और लेला मजजनु की जोड़ी कहा चली दीनेश माकोमाला माकोमाला दीनेश भी देपना है दूल दूल मेरी माकोमाला दीनेश देप Shoot व्हें और भी मेरे आंड और बीक dog भी. होvak की बिजिए भूख धाता था दिलेश, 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 खूल, तुमुर को, मैंमेल बोन करती हूं, झाल तेलेज।। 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 तेले… तेलेज। जगोट। इदाओंग कि मेगा तेल! याह! आछॉ आधान कैने पॉसलु हैँ अब बच्कर कहा जाएगी हाँ जोड़ कर दिनिश को चलो ना? जोड़ तो गया? तुझे भी उसके पास पचा कर सुकुल ले लेगा मुझे तुझे मुझसे कोई नही बचा सकता जोड़ अभी जोड़ अभी यह तू? जहां देखो वां टपक पड़ता है जोड़ता है जगन? जगन? जगन तुझे तुझे चोड मज़े जगन चोड चोड बैट चोड दुझे क्या लगाता तुमुझे थपण मारेगा और मैं तुझे छोड़ दूगा इसाफ साफ है पहले तू मरेगा फिर हम दोनों मिलके इसको आपस में बाट लेंगे जोड़ दूरण दूरण भार दूगा जोड़ जगन यह तुम्हें भुली गया था अधो इसको कामा काम मानने जा रहा था बैया नमील आइसको जगन नाइन जगन है सब्सक्राइब को छोड़ को अप Don't satis बाख्या, तुम को पाजाऊ तिनेश दिनेश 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 जड़ को मज़े दिनेश-दिनेशだ way दिनेश दिनेश-जी ऐइस डिलेश की साब्तた है जलदी रीश ratchet दिनेश! जिया की किस्मत अच्छी थी के देर से ही सही लेकिन उसे नवीन का असली चेहरा दिख गया और उसने दिनेश की जान बचा ली जिया को अपनी गल्ती का ऐसास होना इस बात की पूर्ती करता है कि उसके माबाप उसके लिए जीवन साथी चुनने में घलत नहीं थे दोस्तों हमारे माबाप को इंसान पैचानने की परख हमसे जादा होती है वो कभी हमारा बुरा नहीं चाहेंगे और जब कभी हम उन पर भरोसा नहीं करते तो नवीन जैसे शाती लोगों का शिकार बन जाते है जीवन साथी का मतलब होता है एक ऐसा साथी जिसके साथ आपको पूरा जीवन व्यतित करना है आपका ये घलत फैसला आपकी और आपके परिवार की जिंदगी तबाह कर सकता है नवीन को पुलीस ने हिरासत में लिया और उस पर दिनेश की मा और शीला के खून का केस दर्च किया जगन को भी नवीन का साथ देने के लिए पुलीस ने हिरासत में लिया आज जिया दिनेश के साथ एक सुखी वेभाहिक जीवन व्यतित कर रही है बीना किसी डर के इसी के साथ मैं गिरीज जैन Crime Alert के इस एपिसोड में आपसे विदा लेता हूँ भिर मिलूंगा ऐसी एक सची घटना के साथ तब तक Be Alert, Be Safe Crime Alert, जुर्म के खिलाफ आवास